नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है जहां हम बात करेंगे ICC Womens T20 World Cup 2024 के पांचवें वार्म अप मैच की। इस मैच में आमने सामने होंगी दो बड़ी टीम्स, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड। ये मुकाबला दुबई के आईसीसी एकेडमी ग्राउंड में खेला जाएगा। ICC Womens T20 World Cup की शुरुआत बस होने वाली है और सभी टीमें इस बड़े टूर्नामेंट के लिए अपनी तैयारियों में जुटी हुई हैं। इंग्लैंड के पास ऑस्ट्रेलिया से हालिया हार का बदला लेने का सुनहरा मौका है, जबकि ऑस्ट्रेलिया अपनी शानदार जीत की लय को कायम रखना चाहेगी। दोनों टीमों की बात करें तो इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच अब तक कुल बयालीस टी ट्वेंटी मैच खेले गए हैं, जिसमें से इंग्लैंड ने 20 मैच जीते हैं। ऑस्ट्रेलिया की टीम ने पिछले कुछ सालों में विमेंस टी ट्वेंटी क्रिकेट पर दबदबा बनाए रखा है। उन्होंने पिछली तीन वर्ल्ड कप्स में जीत दर्ज की है। इस बार भी टीम की कप्तान एलिसा हीली के नेतृत्व में टीम का मनोबल काफी ऊंचा है। उनकी batting lineup Beth Mooney, Ellyse Perry और टालिया मैकग्रा जैसी दिग्गज खिलाड़ियों से सजी हुई है। गेंदबाजी की बात करें तो मेगन शुट, ऐश गार्डनर और जॉर्जिया वेयरहैम की तिकड़ी हर कंडीशन में अच्छा प्रदर्शन करती आई है। ये सभी ऑलराउंडर्स भी हैं, जिससे टीम को और मजबूती मिलती है। इंग्लैंड की टीम भी ऑस्ट्रेलिया के दबदबे को चुनौती देने में कोई कसर नहीं छोड़ेगी। 2018 के वर्ल्ड कप में फाइनल तक पहुंचने के बाद इंग्लैंड ने 2020 और 2023 के संस्करणों में सेमीफाइनल तक का सफर तय किया है। इंग्लैंड की कप्तान हीथर नाइट ने हमेशा टीम को सही दिशा में ले जाने का काम किया है। उन्होंने पिछले 21 मैचों में चार सौ चौरासी रन बनाए हैं। उनके साथ डेनियल वायट और माया बाउचर भी शानदार फॉर्म में हैं। वायट ने 17 मैचों में चार सौ उनचास रन बनाए हैं, जबकि बाउचर ने 16 मैचों में 400 के करीब रन बनाए हैं। अगर टॉस की बात करें तो आज के मैच में सिक्का किसके पक्ष में गिरेगा? हमारी 100% मैच भविष्यवाणी के अनुसार इस मैच में toss prediction, toss Australia women toss जीतेगी। टॉस की कोई रिपोर्ट या विश्लेषण नहीं होता है, बस एक अनुमान है। लाइक, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में आपकी विनिंग टीम बताएं। इंग्लैंड की गेंदबाजी में सोफी एक्लेस्टोन, सारा ग्लेन और चार्ली डीन की स्पिन तिकड़ी अहम भूमिका निभा रही है। एक्लेस्टोन ने अपने पिछले 16 मैचों में 30 विकेट लिए हैं, जबकि ग्लेन और डीन ने क्रमशः 26 और 21 विकेट चटकाए हैं। दुबई की पिच स्पिन के लिए मददगार हो सकती है और इंग्लैंड इन परिस्थितियों में अपने स्पिनर्स पर काफी भरोसा करेगी। Match report is Australia women ये मैच जीतेगी। मैच दुबई के आईसीसी एकेडमी ग्राउंड में खेला जाएगा। ये पहली बार है जब ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड की टीमें यूएई में आमने-सामने होंगी।
यहाँ की पिच स्पिनर्स को मदद कर सकती है, लेकिन अच्छे बैटर्स को रन बनाने का मौका भी मिलेगा। दोनों टीमें इस वार्म अप मैच का उपयोग अपने प्लेइंग इलेवन को तैयार करने और सही कॉम्बिनेशन तलाशने के लिए करेंगी। इंग्लैंड जहां अपनी हाल की हार का बदला लेना चाहेगी, वहीं ऑस्ट्रेलिया अपने विजयी अभियान को जारी रखने के इरादे से उतरेगी।
दोस्तों, हमारी लगातार टॉस प्रेडिक्शन, मैच भविष्यवाणी, पावर प्ले स्कोर रन, पहली पारी में कितने रन बनेंगे, बैक टू बैक पास होती जा रही है। हमारी मैच भविष्यवाणी जानने के लिए हमारे टेलीग्राम लिंक से कनेक्ट होना है। वो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए टेलीग्राम लिंक पर क्लिक करके हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं।